हर इंसान के अंदर तमाम तरह की ख्वाइशे होती हैं जिसे पूरा करने के लिए इंसान बहुत ज़्यादा मेहनत भी करता है फिर भी वो सफलता हासिल नहीं कर पाता वहीं आपको बता दे कि इसका मुख्य कारण ग्रहों की चाल से भी होता है क्योंकि ग्रहों की चाल से ही हम पर सीधा परभाव परता है हर बार राशी परिवर्दित होती रहती है वहीं इस बार एक ऐसा महासयोग बन रहा है जिसमें सिर्फ एक राशी के लोगों पर महाकाल की विसेश किरपा होने वाली है ऐसी मान्यता है कि ऐसा महासयोग कई वर्षों बाद बन रहा है जिसमें महाकाल स्वय में इस राशी पर महरवान हो रहे है वहीं इस बार के महापरिवर्दन में कुछ खाश राष्यों को भारी लाव होने की संभावना बन रही है वहीं जीवन में सुक और सिम्रिदी उसके कुंडली के माध्यम से भी जाना जा सकता है वहीं ग्रहों और नक्षत्रों के नुसार इस बार के महासयोग से कुछ राशियों को बहुत ही भारी लाब होने वाला है इस महासयोग में भगवान शिवात से एक राशी वाले लोगों पर बिसेश करपा बरसाने वाले हैं इस मा सहयोग से आपकी आतिक इस्तिती मजबूत होने वाली है वहीं आपका मन उच्छा से भरा रहेगा आपकी सोच सकरात्मक भी रहेगी साथी सेहत में सुधार होगा वहीं मातपिदा का सहयोग आपको हर काम में सफलता दिलाएगा इसके अलावा आपका भाग ये आपका प सुधानी वरतने की जोरत है बहतर होगा आपकिसी वाद बीवाद से दूर ही रहे नहीं तो आपके बनते काम बिगर shapnay के योग बन रहे हैं आजका कारे समय में पूरा करने की मनमें ठान ले नहीं तो आपकी सफलता के रास्ते में बहुत सी रुकावटे आ सकती हैं वहीं आपके सारे अधूरे काम बनने के चांस बन रहे हैं इस साथ ही अचानक धनलाब भी हो सकता है वहीं भगवान शेफ की किरपा इन लोगों पर हमेशा बनी रहने वाली है आज हम जिस राशी की बात कर रहे है वह राशी है मीन राशी जिया मीन राशी वाले लोगों पर महकाल की विसेश करपा बरसने वाली है साथ इनकी जंदगी में खुशियों की बहार आएगी नैशनलिस्ट पीचोल से रानी की रिपोर्ट झाल